बेटा, मैं अपनी माँ के सर की कसम खा सकता हूँ। क्या आप अपने माँ के सर की कसम खा के ये कह सकते हैं कि हाँ सर, जिस शिद्दत से हम आज पढ़ रहे हैं, इसी शिद्दत से हम इंग्लिश ही नहीं, सारे सब्जेक्ट आने वाले अपने ये जितने भी दिन एग्जाम से पहले हैं हम पढ़ेंगे। अगर आप में हिम्मत है तो खाइए, बैठिए और आज से ही घर पे पढ़ना चालू कर दीजिए। मैं कोरे पन्ने पे लिख कर दे सकता हूं आपका सिलेक्शन हो। लेकिन बेटा क्या करती है जनता, पांच दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन सीरियस रहती है, उसके बाद उसकी वो चोचलेबाजी हट जाती है। होता है ना, पहली पहली क्लास में चीर देंगे, फाड़ देंगे, चलता है। लेकिन जैसे ही पंद्रह बीस दिन जाते हैं ना, उसका हौसला टूटने लगता है। अब आपका हौसला मुझे चेक करना है, वो दस दिन में या पंद्रह दिन में या बीस दिन में नहीं। आज अभी भी बोलेगा, अभी भी कसम खा रहे हो, दिख रहा है मुझे कमेंट्स, दिख रहा है बाजी, मैंने फोन में भी लगाई हुई है, ऐसी भी लगाई हुई है, कमेंट्स दिख रही है मुझे। यहाँ जो साढ़े चार हजार प्लस पांच हजार बच्चा पहुंचेगा, ये कसम खा रहा है, लेकिन कसम भी मेरे बच्चे हर कोई खाता है, तो हौसला टूटने मत देना। मैं बोला ना, हौसला टूटने मत देना। इतनी बड़ी पीडीएफ में इसलिए दिखा रहा हूं आपको, देख रहे हो दो घंटे से पहले कैसे तैयार हो जाएगी, दो घंटे पंद्रह मिनट से पहले, इतना तो टाइप भी नहीं कर पाओगे आप। कोई पीडीएफ में कोई गलती नहीं, कोई करेक्शन नहीं, देख रहे हो। तो इतनी लंबी पीडीएफ को तैयार करने में ये वक्त लगता है। मैं ऐसा क्यों एहसास करा रहा हूं आपको, ताकि आपको पता चले मेरे बच्चे पका पकाया नहीं खा रहे हो आप, बहुत मेहनत लगी है मेरी भी। अब आपकी बारी है, अब याद करने में मेहनत है, वर्ड को साथ साथ बोलोगे, साथ साथ बोल के चलोगे, साथ साथ समझते चलोगे और डेली की डेली इसी क्लास को दोबारा पढ़ के रिवाइज करोगे। बुक में, बुक ले लो जिसके पास नहीं है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। पहले सेट से डेली बैठ जाओगे, जो आज खत्म करेंगे हम पहला सेट करेंगे, आज थोड़ा ज्यादा देर तक हम क्लास लेंगे और ये अंडरलाइन कर करके आप डेली उससे रिवाइज करोगे, साथ साथ क्लास चला के, ठीक है। चलिए भाई साहब, बच्चे वापसी आ जाए, बफरिंग होगी ना तो सब बैक करके वापस आ रहे होंगे, सारे के सारे स्टूडेंट वापस आ जाए एक बार, फिर माहौल दोबारा सेट करते हैं, आगे जाके वापसी आ गए, ठीक है। चलिए, तो मैं ये कह रहा था मेरे बच्चे कि जैसे एक बात को बड़ी सीरियस ले गया कि ये कसम खा के चलना है, ठीक है, ये कसम खा के चलना है आपको कि हाँ सर हंड्रेड परसेंट हम सीरियसली पढ़ेंगे, जिस शिद्दत से आप हमें पढ़ाओगे उस शिद्दत से हम रिवीजन करेंगे। डेली आपको होमवर्क मिलेगा, आपको वोकैब की बुक है, आपको कंप्लीट खत्म करनी है, डेली आपको उसको अंडरलाइन करके पढ़ना है, सारे तरीके मैं आपको याद करा के दूंगा। डेली की डेली स्क्रीन आप रिवाइज करोगे, डेली क्लास को रिवाइज करोगे स्पीडोमीटर पे लगा के। मैंने आपको ये कहा था बेटा नेटवर्क वहां कट गया, बड़ी इंपॉर्टेंट बात मैं कह रहा था। मैं ये कह रहा था मेरे बच्चे, मैं माँ कसम खा रहा हूं, मुझे ये पीडीएफ तैयार करने में दो घंटे पंद्रह मिनट लगी है। आपको पता है आपका गुरु खुद काम करता है। मुझे ये पीडीएफ दो घंटे पंद्रह मिनट में तैयार की है बेटा। मैं।